हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का हमारे यूट्यूब चैनल pharma shine में। आज हम लोग बात करने वाले हैं b pharm 1st semester के Pharmaceutics सब्जेक्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। अ, तो semester exam स्टार्ट होने वाले हैं, तो हम लोग देख लेते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन-कौन से हो सकते हैं Pharmaceutics में, अ, 1st semester के लिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने से पहले एक बार हम लोग exam pattern के बारे में बात कर लेते हैं। तो exam pattern, अ, अ, क्या होता है, इसमें मेनली थ्री कैटेगरी होती है, section A, section B and section C. Section A में जो होता है वेरी शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं जो कि मोस्टली दो नंबर के होते हैं। सेक्शन बी में लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं जो कि दस नंबर के होते हैं क्वेश्चन, एंड सेक्शन सी में शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं जो कि पाँच या सात नंबर के होते हैं। तो सेक्शन ए में क्या होता है, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, इसमें से इसमें मेनली दस क्वेश्चन आते हैं, अटेम्प्ट करने रहते हैं दसों। इसमें से एवरी क्वेश्चन होता है टू मार्क्स का, यानी टोटल मार्क्स सेक्शन ए में हो गया बीस, बीस नंबर का सेक्शन ए होता है। सेक्शन बी क्या होता है, इसमें लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं, इसमें तीन क्वेश्चन दिए रहते हैं, इसमें दो अटेम्प्ट करने रहते हैं, एक छोड़ना रहता है, ज-, जो आप दो जानते हैं उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो इसमें दो में होगा एवरी क्वेश्चन दस म-, अ, नंबर के होंगे, तो इस तरह से दो क्वेश्चन हो जाएगा बीस नंबर। तो सेक्शन ए भी टोटल मार्क बीस नंबर, सेक्शन बी में भी बीस नंबर के क्वेश्चन होंगे। अब आते हैं सेक्शन सी में। तो सेक्शन सी में या तो, अ, कभी-कभी नौ क्वेश्चन रहते हैं, कभी-कभी सात क्वेश्चन रहते हैं। अगर सात क्वेश्चन हैं, अगर सेक्शन सी में सात क्वेश्चन है, या सेक्शन सी को कभी बी कर देते हैं या बी को सी कर देते हैं, तो अगर सात क्वेश्चन है तो उसमें पाँच अटेम्प्ट करने होंगे, और अगर नौ क्वेश्चन दिए हुए हैं तो उसमें सात अटेम्प्ट करना रहता है, मतलब दो क्वेश्चन आपको छोड़ना रहता है। और इसमें मार्क्स इस, अ, बेस पे होते हैं कि अगर सात, सात क्वेश्चन है उसमें पाँच करना रहेगा, और पाँच करना रहेगा तो उसमें प्रत्येक क्वेश्चन जो है सात नंबर का होगा। अगर नौ क्वेश्चन दिए रहेंगे तो उसमें सात करना होगा, तो अगर सात क्वेश्चन करना होगा तो प्रत्येक क्वेश्चन जो है पाँच नंबर का होगा। इस प्रकार से टोटल मार्क्स इसमें सेक्शन सी में होते हैं थर्टी फाइव मार्क्स हो जाते हैं। तो अगर टोटल जोड़ा जाए तो इसमें पहले में ट्वेंटी सेक्शन ए में, सेक्शन बी में भी ट्वेंटी एंड सेक्शन सी में थर्टी फाइव, टोटल मार्क्स हो जाता है इसमें सेवेंटी फाइव मार्क्स का आपका थ्योरी का एग्जाम होता है। और जो ट्वेंटी फाइव मार्क्स होते हैं उसमें आपके सेशनल का जो है एवरेज बनता है, और टीचर जो आपको मतलब सेशनल में तीस, तीस या तीस का अगर एक सेशनल होता है, दो सेशनल मिला के साठ नंबर होते हैं, उसमें से एवरेज निकाला जाता है, उस बेस पे आपको पच्चीस मार्क्स में दिए जाते हैं। तो आपको थ्योरेटिकल ये सेशनल और मेन एग्जाम मिला के आपको सौ नंबर का हो जाता है, और प्रैक्टिकल का नंबर अलग होता है। इसमें यूनिट फर्स्ट में जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं जो, अ, इसमें पहला क्वेश्चन है write in detail about history of pharmacy. तो बेसिकली इसमें, अ, फार्मेसी की हिस्ट्री के बारे में लिखना है, तो ये सात नंबर में पूछ सकते हैं और बेसिकली इसे सात नंबर में पूछते हैं, दस नंबर में बहुत कम ही पूछते हैं, तो इसकी तैयारी आप लोग ढंग से कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर दो है what is the scope of pharmacy. Scope of pharmacy भी सात नंबर में पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है define dosage form and and classify with example. तो जो डोसेज फॉर्म है इसे दो नंबर में भी डेफिनेशन के रूप में पूछ सकते हैं, और अगर क्लासिफिकेशन में पूछते हैं तो सात नंबर में आएगा या पाँच नंबर में आएगा। What is the prescription, write about parts of prescription. इसको दस नंबर में पूछ सकते हैं, सात नंबर में भी पूछ सकते हैं, और प्रिस्क्रिप्शन की डेफिनेशन केवल दो नंबर में भी पूछ सकते हैं। तो इसकी तैयारी आप लोग कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं यूनिट फर्स्ट में ही, define posology, discuss various factor affecting posology. तो पोसोलॉजी को मेनली डिफाइन करना है, डेफिनेशन इसकी दो नंबर में पूछ सकते हैं, और अगर इसमें फैक्टर अफेक्टिंग पूछते हैं तो सात नंबर में मेनली पूछते हैं। अगला क्वेश्चन जो है write in note on I P, B P and U S P. तो I P means Indian pharmacopoeia, British pharmacopoeia and United State pharmacopoeia. इसमें मेनली दो ही पूछते हैं, इंडियन फार्माकोपिया पूछ लेते हैं या तो ब्रिटिश पूछ लेते हैं, जो कि नॉर्मली दो नंबर में पूछ लेते हैं, में भी पूछ लेते हैं। जिसमें फार्मा फार्माकोपिया की डेफिनेशन हो गई तो दो नंबर में पूछ लेते हैं, और अगर शॉर्ट नोट हो गया तो सात नंबर में, पाँच नंबर में पूछ लेते हैं। अगला देखते हैं यूनिट सेकंड में। यूनिट सेकंड में कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं उसे देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है what is the isotonic solution, इसे शॉर्ट में पूछ सकते हैं। और write about proof spirit, proof spirit के डेफिनेशन दो नंबर में पूछ सकते हैं। Write a note on powder, powder के ऊपर पाँच नंबर में, सात नंबर में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Write about effervescent, effervescent, eutectic mixture and hygroscopic powder, ये सब पार्ट्स हैं, मतलब टाइप्स हैं पाउडर के। तो इसकी इनकी डेफिनेशन चार पांच डेफिनेशन एक साथ देके पाँच या सात नंबर में पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, what is the technique to enhance the solubility of liquid dosage form. Liquid dosage form में जो सॉल्युबिलिटी को बढ़ाने के लिए जो तकनीक का उपयोग या टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं वो क्या है, ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे सात नंबर में। अगला क्वेश्चन है, इसको ऐसे ही पूछ सकते हैं कि formulation used in liquid dosage form. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, different between simple and compound powder. Simple and compound pound. इसमें यूनिट फर्स्ट में जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं जो इसमें पहला क्वेश्चन है write in detail about history of pharmacy. तो बेसिकली इसमें फार्मेसी की हिस्ट्री के बारे में लिखना है, तो ये सात नंबर में पूछ सकते हैं, और बेसिकली इसे सात नंबर में पूछते हैं, दस नंबर में बहुत कम ही पूछते हैं, तो इसकी तैयारी आप लोग ढंग से कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर दो है what is the scope of pharmacy. Scope of pharmacy भी सात नंबर में पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है define dosage form and and classify with example. तो जो डोसेज फॉर्म है इसे दो नंबर में भी डेफिनेशन के रूप में पूछ सकते हैं, और अगर क्लासिफिकेशन में पूछते हैं तो सात नंबर में आएगा या पाँच नंबर में आएगा। What is the prescription, write about parts of prescription. इसको दस नंबर में पूछ सकते हैं, सात नंबर में भी पूछ सकते हैं, और प्रिस्क्रिप्शन की डेफिनेशन केवल दो नंबर में भी पूछ सकते हैं।
तो इसकी तैयारी आप लोग कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं यूनिट फर्स्ट में ही, define posology, discuss various factor affecting posology. तो पोसोलॉजी को मेनली डिफाइन करना है, डेफिनेशन इसकी दो नंबर में पूछ सकते हैं, और अगर इसमें फैक्टर अफेक्टिंग पूछते हैं तो सात नंबर में मेनली पूछते हैं। अगला क्वेश्चन जो है, write a note on I P, B P and U S P. तो I P means Indian pharmacopoeia, British pharmacopoeia and United State pharmacopoeia. इसमें मेनली दो ही पूछते हैं, इंडियन फार्माकोपिया पूछ लेते हैं या तो ब्रिटिश पूछ लेते हैं, जो कि नॉर्मली दो नंबर में पूछ लेते हैं, में भी पूछ लेते हैं। जिसमें फार्मा फार्माकोपिया की डेफिनेशन हो गई तो दो नंबर में पूछ लेते हैं, और अगर शॉर्ट नोट हो गया तो सात नंबर में, पाँच नंबर में पूछ लेते हैं। अगला देखते हैं यूनिट सेकंड में। यूनिट सेकंड में कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं उसे देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, what is the isotonic solution, इसे शॉर्ट में पूछ सकते हैं। और write about proof spirit, proof spirit के डेफिनेशन दो नंबर में पूछ सकते हैं। Write a note on powder, powder के ऊपर पाँच नंबर में, सात नंबर में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Write about effervescent, effervescent, eutectic mixture and hygroscopic powder, ये सब पार्ट्स हैं, मतलब टाइप्स हैं पाउडर के। तो इसकी इनकी डेफिनेशन चार पांच डेफिनेशन एक साथ देके पाँच या सात नंबर में पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, what is the technique to enhance the solubility of liquid dosage form. Liquid dosage form में जो सॉल्युबिलिटी को बढ़ाने के लिए जो तकनीक का उपयोग या टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं वो क्या है, ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे सात नंबर में। अगला क्वेश्चन है, इसको ऐसे ही पूछ सकते हैं कि formulation used in liquid dosage form. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, different between simple and compound powder, simple and compound pound. अगला क्वेश्चन क्या है, व्हाट इज द मतलब different between simple and compound powder. तो सिंपल एंड कंपाउंड पाउडर जो है इसका उसको डिफरेंशिएट करना है, मेनली ये पाँच नंबर या सात नंबर में पूछते हैं। और या सिंपल पाउडर कंपाउंड पाउडर की डेफिनेशन दो नंबर में पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, what is the imperial and metric system in pharmaceutical calculation, तो इसे भी शॉर्ट क्वेश्चन के रूप में पूछ सकते हैं। यूनिट थर्ड में कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसे भी देख लेते हैं। क्वेश्चन है define suspension, discuss about their method of preservation. तो जो डेफिनेशन है सस्पेंशन की, इसे शॉर्ट वेरी शॉर्ट के रूप में दो नंबर में पूछ सकते हैं। और discuss about their method of preservation, अगर इसको भी पूछते हैं तो सात नंबर में या पाँच नंबर में पूछ सकते हैं। Difference between flocculated and deflocculated suspension, ये पिछले साल जो है दस नंबर में क्वेश्चन था शायद, तो इसको दस नंबर में सात नंबर में पूछ सकते हैं। तो फ्लॉकुलेटेड एंड डिफ्लॉकुलेटेड सस्पेंशन को लिखना पड़ेगा इसमें आपको। सस्पेंशन की डेफिनेशन भी दो नंबर में पूछ सकते हैं। Write a note on write a Note on emulsion with their example. Example के ऊपर मतलब इमल्सन के बारे में आपको लिखना है। पाँच नंबर सात नंबर का क्वेश्चन है ये। Difference between suspension and emulsion, suspension emulsion को डिफरेंशिएट करना रहता है। ये भी आपको पाँच या सात नंबर में पूछ सकते हैं। What is the oil in water and water in oil emulsion, इसके बारे में आपको लिखना रहेगा। अगला question stability problem of emulsion, मतलब इमल्सन को बनाने में कौन कौन सी प्रॉब्लम है, उसको स्टेबल रखने के लिए कौन सी प्रॉब्लम होती है, इसके बारे में आपको लिखना रहता है इसमें। अगला देखते हैं यूनिट फोर में, इसमें जो है मेनली पूछते हैं write in detail about suppositories bases and its type, ये दस नंबर का क्वेश्चन आपका हो सकता है। तो इसमें सपोज सपोजिटरीज के बेसिस क्या यूज़ करते हैं और इसके कौन कौन से टाइप होते हैं, मेनली इसके बारे में लिखना होता है। अगला क्वेश्चन में देखते हैं write in note on pharmaceutical incompatibility और थेराप्यूटिक इनकम्पेटेबिलिटी, तो इसके बारे में दस नंबर या सात नंबर पूछ लेते हैं। इसमें मेनली दो नंबर के क्वेश्चन कम ही बनते हैं, सिंपल डेफिनेशन और फिनिशन जो है दो नंबर में पूछ लेते हैं। यूनिट फाइव में कौन से कौन से क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे। तो क्वेश्चन नंबर वन है classify semi solid dosage form, तो simply semi solid dosage form को क्लासीफाई करना है और अगर ब्रीफली डिस्कस मांगते हैं तो उसको थोड़ा बहुत उसमें लिखना भी रहता है। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं, write the excipient used in semi solid dosage form. ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि राइट इन एक्सीपिएंट्स यूज, जो एक्सीपिएंट्स यूज होते हैं सेमी सॉलिड डोसेज फॉर्म में, ये सिंपल होते हैं। जैसे इस जो लिक्विड डोसेज फॉर्म है वही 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 एक्सीपिएंट्स इसमें भी यूज़ होते हैं, बस दो तीन एक्सीपिएंट्स का फ़र्क होता है। तो अगर आप सेमी सॉलिड का एक्सीपिएंट्स याद करते हैं या थोड़ा तैयार करते हैं उसको, तो इसमें लिक्विड में भी आप लिख सकते हैं, बस दो तीन चेंजेस करने होते हैं। तो सात नंबर में ये अगर इस यूनिट यूनिट फाइव से आता है या यूनिट थर्ड या मतलब जो जिसमें लिक्विड डोसेज फॉर्म है उससे आता है, तो आप ये क्वेश्चन को लिख सकते हैं, आंसर को लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है how to prepare ointment paste and gel. Simple definition में पूछ सकते हैं ऑइंटमेंट पेस्ट एंड जेल की। तो ये रहे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिन्होंने जिसे आप लोगों ने देखा। तो अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर भी कीजिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कुछ सब जो एग्ज़ाम में आ भी सकते हैं और आए भी हैं पिछले एग्ज़ाम के दौरान। बने रहिए हमारे साथ अधिक जानकारी के लिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।